गाइज़ अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपने अभी तक इस playlist को नहीं create किया है, यानी कि अगर आपने अभी तक इस playlist को नहीं बनाया है तो आपको जल्दी से इस playlist को बनाना चाहिए। सो गाइज़ आज की इसमें आपको बताने वाला हूँ कि playlist होता क्या है और इसको कैसे create करते हैं। जी हाँ गाइज़ वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। गाइज़ अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि गाइज़ ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो रोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए गाइज़ आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि playlist होता क्या है। जैसे कि यहाँ पर मैं एक चैनल में गया, फ्रेंड का चैनल है technical शाहजेब। यहाँ पर जैसे ही मैंने इसको ओपन किया, यहाँ पर दिखा रहा है सबसे पहले होम, उसके बाद दिखा रहा है यहाँ पर वीडियोस, वीडियोस के बाद यहाँ पर दिखा रहा है playlist. जी हाँ गाइस, ये जो तीसरा वाला ऑप्शन है playlist, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने दो playlist बना के रखे हैं। एक रखा है गूगल टिप्स एंड ट्रिक्स और दूसरा रखा है इसने ऐप ट्यूटोरियल। जी हाँ गाइस, ध्यान से समझना। गाइस ये जो फर्स्ट वाला गूगल टिप्स एंड ट्रिक्स का playlist है, इसमें हमें सिर्फ गूगल टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियोस मिलेंगे। जी हाँ गाइस, ये जो इसने दूसरा बना के रखा है ऐप्स ट्यूटोरियल, इसमें हमें सिर्फ ऐप्स ट्यूटोरियल मिलेंगे। इसी तरह से और कोई भी बना सकते हैं, जैसे कि ये रखेगा ऑनलाइन अर्निंग, ऑनलाइन अर्निंग के भी वीडियोज में मतलब डाल सकता है। अलग अलग playlist में अलग अलग वीडियोज डाल सकते हैं। गाइस आपको मैं अच्छे से दोबारा समझाऊंगा। मिसाल के तौर पर मैं वीडियो डालता हूँ फेसबुक के बारे में, इंस्टाग्राम के बारे में, व्हाट्सएप के बारे में और डालता हूँ यूट्यूब के बारे में। जी हाँ गाइस, तो गाइस क्या है कि जो मतलब मैंने वीडियोस फेसबुक के बारे में बनाई होंगी उनको मैं अलग से रख सकता हूँ, यूट्यूब की वीडियोस अलग से रख सकता हूँ, मतलब गूगल टिप्स एंड ट्रिक्स में के बारे में जब जो कुछ भी बताऊँगा मैं वो मैं अलग से रख सकता हूँ। इसी तरह से आप मतलब अलग अलग टॉपिक मतलब आप अलग अलग playlist में रख सकते हैं। जी हाँ गाइज, तो गाइज इसको बनाने से बेनिफिट क्या होता है कि आपके व्यूअर जो हैं वो मतलब बिल्कुल आसानी के साथ आपके वीडियो तक पहुंच सकते हैं। गाइज मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि playlist होता क्या है। जी हाँ गाइज, अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि playlist को कैसे create करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज playlist को create करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल क्रोम में जाना होगा और यहाँ पर आपको सर्च करना है youtube डॉट कॉम। जैसे कि यहाँ पर सर्च करूँगा मैं youtube डॉट कॉम। तो गाइस जैसे आप youtube डॉट कॉम सर्च करोगे आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको राइट साइड यहाँ पर सबसे ऊपर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप साइट। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको इस डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करना है, यानी कि आपको इसको इनेबल कर देना है। तो जैसे कि यहाँ पर इस पर क्लिक करूँगा मैं, तो गाइस डेस्कटॉप साइट को ऑन करने के बाद ये आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आ जाना है राइट साइड सबसे ऊपर। जैसे कि यहाँ पर मैं थोड़ा जूम करूँगा, देख सकते हैं गाइज यहाँ पर आपको एक चैनल का लोगो मिलेगा, अपने चैनल का लोगो दिखेगा। यहाँ पर आपको इस लोगो पे क्लिक करना है। तो गाइज जैसे आप लोगो पे क्लिक करोगे यहाँ पर ये बहुत सारे ऑप्शन दिखाए गए, जैसे कि your channel, purchase and membership, YouTube studio, switch account, sign out, ये बहुत सारे ऑप्शन दिखाए गए यहाँ पर। तो गाइज आपको क्या करना है, आपको सिंपली जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है योर चैनल, तो गाइज आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस उसके बाद जो आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा, यहाँ पर आपको थोड़ा जूम करना है। यहाँ पर ये दो ऑप्शन दिखाएगा, एक दिखाएगा कस्टमाइज चैनल और दिखा रहा है मैनेज वीडियोस। तो गाइस आपको क्या करना है, आपको सिंपली ये जो पहला वाला ऑप्शन है कस्टमाइज चैनल, आपको इस पर क्लिक करना है।
तो गाइस कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करने के बाद ये आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको आ जाना है लेफ्ट साइड सबसे ऊपर। यहाँ पर जैसे कि थोड़ा जूम करूँगा मैं। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आपको जो थ्री लाइन्स वाला ऑप्शन बटन मिलेगा इधर सबसे ऊपर लेफ्ट साइड, आपको इस पर क्लिक करना है। तो अगर उसके बाद यहाँ पर दिखा रहे हैं जैसे कि इधर dashboard, content, playlist, analytics, comment, subtitles, यहाँ पर इसी तरह से आप बहुत सारे ऑप्शन देख सकते हैं। तो गाइस आपको क्या करना है, सिंपली ये जो तीसरा वाला ऑप्शन है playlist का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस playlist पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। तो आपको आ जाना है आपको राइट साइड सबसे ऊपर। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू playlist, ये जो ब्लू कलर से लिखा है इधर, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो उसके बाद जब आप यहाँ पर देख सकते हैं ये दिखा रहा है इधर playlist टाइटल, यहाँ पर आपको टाइटल लिखना है playlist का। जैसे कि यहाँ पर लिखूंगा मैं फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स। तो गाइस टाइटल लिखने के बाद ये आपको क्या करना है, यहाँ पर जो नीचे वाला ऑप्शन है विजिबिलिटी, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसको पब्लिक रखना है। जैसे कि इस पब्लिक पे क्लिक करूँगा मैं, तो गाइस पब्लिक पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पर ये दो ऑप्शन दिखाएगा, एक दिखाएगा कैंसिल का, दूसरा दिखाएगा create का। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको इस create पे क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने create पे क्लिक किया, ये जो playlist है तैयार हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स, यहाँ पर मैंने इसको पब्लिक रखा था। पब्लिक मतलब आज डेट है सत्ताईस मई दो हज़ार इक्कीस, आपको मैं डेट लाइव दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्वेंटी सेवन मई। तो गाइस उसके बाद आपको क्या करना है, playlist को create करने के बाद यहाँ पर आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे कि ये टाइटल लिखा है फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये जो पेंसिल का आइकन है यानी कि एडिट का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। जैसे कि इस पर क्लिक करूँगा मैं, तो अगर उसके बाद जब आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा तो सिंपली आपको यहाँ पर क्या करना है, ये सर्च का आइकन है, यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। तो उसके बाद जब आपको यहाँ पर अपना मतलब चैनल सर्च करना है। जैसे कि यहाँ पर करूँगा मैं technical Faisal. जैसे कि गाइस यहाँ पर मेरा चैनल आ गया, यहाँ पर इस पर क्लिक करूँगा मैं। तो क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर मैं वीडियोज़ में जाऊँगा। वीडियोज़ में जाने के बाद मैं उस फेसबुक के वीडियो को यहाँ मतलब playlist में डालूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिखा रहा है how to change Facebook profile name, मतलब जितने भी वीडियो मैंने फेसबुक के बारे में बनाए उनको मैं अलग से उस playlist में डालूंगा। जैसे कि यहाँ पर इस पर सिंपली क्या करना है, अब इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर दिखा रहा है आप save to watch later, save to playlist, edit, download video और दिखा रहा है शेयर। तो सिंपली क्या करना है, ये जी एक ऑप्शन है दूसरा सेव टू playlist, इस पर क्लिक करना है। सेव टू playlist पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दिखा रहा है फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स और दिखा रहा है वॉइस लेटर। तो सिंपली क्या करूँगा मैं इस फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स पे क्लिक करूँगा। उसके बाद सिंपली क्या करना है, इस डन पे क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दिखा रहे हैं playlist अपलोडेड। तो गाइज अब मैं यहाँ playlist में जाऊँगा तो देख सकते हैं गाइज ये जो फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स जो मतलब playlist है तैयार हो गया, यानी कि create हो गया। तो दोस्तों इसी तरह से आप मतलब ऑनलाइन अर्निंग की अगर आप वीडियो अलग से बनाते हो उनको अलग से डाल सकते हो, मतलब और कोई भी वीडियो डालते हो मतलब आप अलग अलग मतलब इस सेशन में रख सकते हो। गाइस इसी तरह से मुझे अगर एक वीडियो और डालना होगा फेसबुक के बारे में जो वीडियो है उसको मतलब इस playlist में डालना होगा, तो सिंपली क्या करना है, वीडियोज़ पे क्लिक करने के बाद जो भी वीडियो मतलब फेसबुक के बारे में बनाया है मैंने उसको वहाँ डालूंगा। जैसे कि यहाँ पर ढूंढूंगा मैं, देख सकते हैं गाइस एक वीडियो मैंने और बनाया है कि how to reset Facebook password. इसी तरह से इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है, उसके बाद save to playlist. Save to playlist पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखाया गया वॉच लेटर और दिखाएगा फेसबुक टिप्स एंड ट्रिक्स, इस पर क्लिक करना है, डन पे क्लिक करना है।
तो गाइस जैसे ही मैंने डन पे क्लिक किया उसके बाद ये मतलब ये वीडियो सेलेक्ट हो गया। जैसे कि यहाँ पर मैं playlist में फिर से जाऊँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पर क्लिक करूँगा मैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो मैंने अभी वीडियो मतलब इसमें सेलेक्ट किए थे वो दोनों वीडियो यहाँ playlist में आ गए। तो दोस्तों इसी तरह से आप अलग अलग playlist बना सकते हैं। जी हाँ गाइज, तो गाइज उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और काइंडली हमारे चैनल technical faisal को सब्सक्राइब भी जरूर करना। तो मिलते हैं जल्दी को नाइट एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।